दोस्तों नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसी कंपनी के बारे में जिस कंपनी के बारे में शायद आप जरूर जानते होंगे, और ये कंपनी है आर्सेलर मित्तल, जिसके फाउंडर हैं लक्ष्मी नारायण मित्तल। ये वही कंपनी है दोस्तों जिसका आज के समय में नेटवर्थ 17 प्लस बिलियन डॉलर से ज्यादा का है। ये वही कंपनी है जो 2005 में लक्ष्मी नारायण मित्तल को तीसरा सबसे धनी व्यक्ति, विश्व का तीसरा सबसे धनी व्यक्ति बना दिया था। लक्ष्मी नारायण मित्तल स्टील किंग के नाम से भी जाने जाते हैं। आज इनका एक स्टेटमेंट आपके जीवन में बहुत बड़ी क्रांति ला सकता है, और वो स्टेटमेंट है, never put emotion into business, otherwise you will get lost. अपने बिजनेस में कभी भी इमोशन को मत डालो, क्योंकि ये इमोशन आपको पूरी तरीके से बर्बाद कर सकता है। लक्ष्मी नारायण मित्तल का जन्म 15 जून 1950 में राजस्थान के एक मिडिल परिवार में हुआ था। उनका एक बिजनेस था जिसको इस्पात इंटरनेशनल लिमिटेड के नाम से जाने जाते हैं, और आज के समय में यह बिजनेस आर्सेलर मित्तल के नाम से जाना जाता है। तो आखिर वो कौन सी स्ट्रेटजी है जिससे इस्पात इंटरनेशनल आर्सेलर मित्तल बन गया? आज के इस वीडियो में इसी के बारे में जानेंगे। आर्सेलर मित्तल वर्ल्ड की सबसे बड़ी स्टील मेकिंग कंपनी है। विकीपीडिया की माने तो आर्सेलर मित्तल का टोटल इनकम 733 मिलियन डॉलर के करीब का है, और हो भी क्यों ना, क्योंकि ये वो कंपनी है जिसको स्टील किंग के नाम से जानी जाती है, और ये वैसे ही जानी जाती है दोस्तों। और ये हो भी क्यों ना, क्योंकि ये कंपनी दुनिया की सबसे बड़ी स्टील कंपनी है। वैसे ही जैसे ठंडा मतलब कोको कोला, टॉयलेट क्लीनर मतलब हार्पिक, जब भी नूडल का नाम आता है तो आपको मैगी की याद आती है, उसी तरीके से अब जब भी स्टील का नाम याद आएगा आर्सेलर मित्तल का नाम याद आएगा। समय था 1973 जब ये कंपनी स्टील मिल के तौर पर मलेशिया के अंदर शुरू हुई थी। आज के समय में ये कंपनी दुबई के Burj Khalifa, hotel Burj Al Arab, World Trade Center, Orbit Tower London, Rockefeller United State, Empire State Building और सबमरीन, मिलिट्री टैंक, एयरक्राफ्ट से रिलेटेड जितनी भी चीजें हैं हर जगह आज सब कुछ इनके सामानों से बनता है, इनके द्वारा उत्पादन किए गए प्रोडक्ट से बनता है। दोस्तों 1973 से 1998 तक 16 साल यानी 16 साल लग गए इस कंपनी को बड़ा बनने में। लेकिन आज के समय में ये जो कंपनी है वो इतनी बड़ी बन चुकी है कि शायद इस 16 साल, नेक्स्ट 16 साल में इस कंपनी ने लगभग लगभग 20 गुना नहीं, 50 गुना नहीं, 100 गुना से ज्यादा की तरक्की की है। और इसके पीछे एक बहुत बड़ा स्ट्रेटजी है, और वो स्ट्रेटजी है टर्न अराउंड का। आज मैं ऐसी 5 चीजों के बारे में, 5 स्ट्रेटजी के बारे में जिक्र करने जा रहा हूं जो इस कंपनी को इतना बड़ा बनाया। दोस्तों आज इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं जो कुछ भी बताने जा रहा हूं वो सारी चीजें आपके बिजनेस में भी काफी फायदेमंद पहुंचा सकती हैं।
इसमें से सबसे पहली स्ट्रेटजी जो थी वो थी big business and plan of action. दोस्तों, आप जानते होंगे कि जब एक कंपनी छोटी होती है तो उसके पास बहुत सारी चीजें लिमिटेड होती है, जैसे limited resource, limited capital, limited man power और लिमिटेड ग्रॉस मार्जिन। जैसे कि आपको पता है कि स्टील इंडस्ट्री में बहुत ज्यादा मार्जिन तो होता ही नहीं है। ऐसे में कैसे एक कंपनी एक विजन के तौर पर आगे बढ़ी, ये चीज आप इस वीडियो में जरूर जानेंगे। उन्होंने सबसे पहले रिसर्च करना शुरू किया, विजन के साथ रिसर्च करना शुरू किया कि स्टील की रिक्वायरमेंट है तो कितनी है और मार्केट में इसकी सप्लाई कितनी हो रही है। दोस्तों, अगर डिमांड की बात करें तो मार्केट में डिमांड बहुत ज्यादा था, लेकिन सप्लाई बहुत कम थी और जो सप्लाई कर रहा था वो भी उतना बेहतर नहीं था जो आज के मार्केट को कॉम्पिटिट कर पाए। और उसी दौर में इंडिया का जो रूल्स ऑफ एक्शन था बिजनेस के प्रति वो उतना ज्यादा सक्सेसफुल नहीं था, बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस थे, यानी यूं कहे तो वो बिजनेस फ्रेंडली नहीं था। इसलिए इन्होंने प्लान बनाया, इसीलिए इन्होंने इस पर एक नया प्लान बनाया और वो प्लान ये था कि इंडिया को छोड़ के बाकी जगह वर्ल्ड वाइड एक्सपेंशन करते हैं और अपने विजन के साथ वर्ल्ड वाइड एक्सपेंशन करना स्टार्ट किया। लेकिन सिर्फ एक्सपेंशन करने की सोचने से ही चीजें नहीं होती है। इन्होंने एक फार्मूला अपनाया और वो फार्मूला था trick number 2, acquisition and turn around. Acquisition and turn around बहुत सारे बेनिफिट्स लेकर के आती है दोस्तों। अगर बात करें एक्वाइजेशन की तो यहां पर आपको जो मेन बेनिफिट्स नजर आता है वो होता है 5 कॉस्ट इफेक्टिव। ये जो एक्वाइजेशन प्रोसेस है ये कॉस्ट इफेक्टिव होता है, बहुत लो रिस्क का होता है। जो कोका होता है यानी कस्टमर एक्वाइजेशन का, इससे बहुत कम बनता है, एफर्ट बहुत कम लगता है, टाइम बहुत कम कंज्यूम होता है, क्योंकि यहाँ पे मशीनरी ऑलरेडी इंस्टॉल होती है। कुल मिला के अगर देखा जाए तो एक्वाइजेशन बहुत ही फ्रूटफुल था इनके स्टील सेगमेंट में। तो इसके लिए इन्होंने क्या करा कि सबसे पहले स्पाई ऑन करना शुरू किया, डीप एनालिसिस करना शुरू किया उन बिजनेसेस पे या उन कंपनियों पे जो लॉस मेकिंग थे। इन्होंने सबसे पहले उसको लीज पर लिया, उस कंपनी को प्रॉफिटेबल बनाया और प्रॉफिटेबल बना के फिर उसको परचेज कर लिया। मतलब सिंपल सा है कि कोई भी कंपनी जो लॉस मेकिंग कर रही है उसको एक्वाइज करो, उसको प्रॉफिटेबल बनाओ और फिर उसको परचेज कर लो। और इसी कड़ी में 1989 के अंदर त्रिनाथ एंड टोबैको मिल का इन्होंने एक्वाइजेशन किया, प्रॉफिटेबल बनाया और फिर परचेज कर लिया। इसी तरह से बैसास मिल मैक्सिको 1992, इसको भी उन्होंने परचेज किया, प्रॉफिटेबल बनाया और फिर इन्होंने उसको भी परचेज कर लिया। और ये सिलसिला चलता रहा और 2004 में L&M holding और इस्पात इंटरनेशनल कंपनी का मर्जर हुआ और यहां पर बना मित्तल स्टील कंपनी। और दोस्तों मित्तल स्टील कंपनी का जब मर्जर आर्सेलर के साथ हुआ तो ये कंपनी बन गई आर्सेलर मित्तल। बात कर लेते हैं तीसरे प्लान ऑफ एक्शन की, और ये प्लान ऑफ एक्शन है प्लूज बैक प्रॉफिट। दोस्तों दुनिया में बिजनेस करने की, एक्सपेंशन करने के दो तरीके हैं। एक तरीका ये है कि बहुत ज्यादा उधार ले लो और फिर उस पैसे को इन्वेस्ट करो एक्सपेंशन करने के लिए। वहीं दूसरा तरीका है जहां पे आप जो है प्रॉफिट अर्न करते हो और उसी प्रॉफिट को फिर से री इन्वेस्ट करते हो अपने बिजनेस को ग्रोथ देने के लिए। और यहां पर आर्सेलर मित्तल यानी लक्ष्मी नारायण मित्तल ने कंपनी में प्रॉफिट को इन्वेस्ट करना शुरू किया और इस इन्वेस्टमेंट से बहुत सारे फायदे हुए। लेकिन इस फायदे को जानने से पहले समझते हैं कि डेप्ट यानी उधार लेकर के एक्सपेंशन करने के क्या घाटे हैं, जो हमारे देश के अग्रणी उद्योगपति अनिल अंबानी ने भी ट्राई किया था। सबसे पहले कि आपका जो है एक्सपेंशन बहुत फास्ट होता है, मतलब आप जल्दी ग्रो करते हो, राइट। लेकिन यहां पर रिस्क बहुत ज्यादा होता है। रीजन ये है कि एक्सपेंशन ज्यादा होगा, प्रॉफिट कम होगी, क्योंकि आप अपना पूरा फोकस एक्सपेंशन पे कर रहे हो और यहां से आपके बिजनेस में लॉसेस शुरू होंगी और इसकी वजह से बिजनेस की जो क्रेडिबिलिटी है वो डाउन होता जाएगा। इससे बेटर उन्होंने ये समझा कि अगर हम यहां पर प्रॉफिट को इन्वेस्ट करेंगे तो हमें अपने बिजनेस के अंदर स्टीडी एक्सपेंशन मिलेगा, लेस रिस्क होगा और बिजनेस की क्रेडिबिलिटी बहुत तेजी से आगे बढ़ेगी। और इस प्लान ऑफ एक्शन को ध्यान में रखते हुए उन्होंने एक्वाइजिशन और टर्न अराउंड को फोकस करना शुरू किया। अब हम बात करते हैं चौथे पॉइंट की, और दोस्तों ये पॉइंट था डेप्थ रिसर्च एंड मैनेजमेंट। अगर एक्वाइजिशन की बात आती है दोस्तों तो ऐसे किसी को भी एक्वायर नहीं किया जा सकता। इसके लिए ये क्या करते थे कि सबसे पहले डिविजनल में सारे लोगों की मीटिंग करते थे और जितना मैनेजमेंट होता था उन सारे को, चाहे वो फाइनेंस हो गया, एचआर हो गया, ऑपरेशन हो गया, लीगल हो गया, इन सब का एक्वाइजिशन करते थे। हर एक लीगल एक्शन के बारे में, ऑपरेशंस के बारे में, एचआर के बारे में, फाइनेंशियल एस्पेक्ट से हर चीज का प्रॉपर एनालिसिस किया जाता था और एक बार उसका प्लान तैयार किया जाता था कि कैसे इसके लॉस को हम लोग प्रॉब्लम में बदल सकते हैं, कैसे इस बिजनेस को हम लोग री इनिशिएट कर सकते हैं और क्या-क्या टेक्निकल फैक्टर्स है, फीचर्स है जो वहां पे अवेलेबल है जिसको हम इस बिजनेस को टर्न अराउंड करने में इस्तेमाल करेंगे। और ये जब सारा प्लान तैयार हो जाता था तो इस बिजनेस पे बिड करते थे, उसको विन करते थे और विन करने के बाद एक्वायर कर लेते थे। तो दोस्तों ये था तरीका जिससे वो एक्वायर करते थे, प्रॉफिटेबल बनाते थे और बिजनेस में ग्रो ऑन करते थे। इसके बाद जो पांचवी स्ट्रेटजी थी दोस्तों, ये स्ट्रेटजी थी goal and plan of vision.
दोस्तों, किसी भी बिजनेस की ग्रोथ के लिए आपको प्लान ऑफ विजन का होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। वैसे ही जैसे हम एक स्टैंडर्ड को सेट करते हैं, अक्सर आपने देखा होगा कि लोग जब बिजनेस की शुरुआत करते हैं तो लोकल स्टैंडर्ड पे ज़्यादा फोकस करते हैं, लेकिन इन्होंने लोकल के बजाय इंटरनेशनल स्टैंडर्ड को ज़्यादा वरीयता दी। यहाँ पर इन्होंने कुछ चीज़ें करना शुरू की, जैसे कि डेली मीटिंग एंड रिपोर्ट कि क्या चल रहा है, क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, इन सब का रिपोर्ट था। रोटेशन, अगर किसी को रोटेशन की जरूरत है तो उसको वो सुविधाएं दिया, जिसको ट्रांसफर की जरूरत है उसको ट्रांसफर दिया, लेबर के साथ रिलेशनशिप बिल्ड किया ताकि कॉस्ट को मैनेज किया जा सके। जितना भी कॉस्ट इनका आता था दोस्तों, उन सारे को प्रॉपर तरीके से मैनेजमेंट करने का पूरा प्लान बनाया, पूरा प्रोसेस बनाया और फिर बिल्ड किया। इसके साथ ये यहीं पे नहीं रुके, बल्कि इन्होंने अपने बिजनेस रिलेशनशिप और पॉलिटिकल रिलेशनशिप का भरपूर इस्तेमाल किया और फिर शुरू किया एक्वायर का दौर, यानी कि कंपनियों का एक्वाइजेशन। तो दोस्तों, आपको पता चल गया होगा कि किस तरीके से एक छोटा सा बंदा अपने बिजनेस एम्पायर को एक्वाइजेशन और मेकिंग प्रॉफिट के जरिए काम करके और वर्ल्ड का स्टील किंग बन गया। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो फटाफट इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइएगा। कोई भी क्वेश्चन होगा इस वीडियो के नीचे जरूर बताइएगा। मिलते हैं एपिसोड में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त।